नमस्कार, आप देख रहे हैं TPV News. मैं हूं आपके साथ राजनंदनी शर्मा। चीन के शंघाई में कोरोना वायरस का बढ़ता संक्रमण थमने का नाम नहीं ले रहा। इसे देखते हुए चीनी प्रशासन ने यहां पर सख्त लॉकडाउन लगाया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शंघाई में लोगों के लिए भूखमरी जैसे हालात बन गए हैं। लोगों के पास खाने पीने का सामान खत्म होता जा रहा है। शहर में एक शख्स कोविड लॉकडाउन नॉर्म्स तोड़ता हुआ पुलिस के पास पहुंच गया। दरअसल उसे उम्मीद थी कि जेल में कम से कम भोजन तो मिलेगा। शंघाई की आबादी करीब दो करोड़ साठ लाख है। पूरी की पूरी आबादी को सख्त लॉकडाउन में रखा गया है। चीन का फाइनेंशियल हब कहा जाने वाला यह शहर कोरोना की सबसे घातक मार झेल रहा है। लंबे समय से घरों में बंद रहने की वजह से लोग मानसिक रूप से काफी परेशान हो गए हैं। उन्हें रोजमर्रा की चीजों के लिए संघर्ष करना पड़ रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स में यह दावा किया जा रहा है कि लोगों के पास जरूरी चीजों की कमी लगातार बढ़ती नजर आ रही है। यहाँ तक कि दवाओं की भी कमी होती जा रही है। लोग महंगाई से भी काफी परेशान हैं। Social media पर इस तरह के कई वीडियो सामने आए हैं जिनमें लोगों को मदद की गुहार लगाते हुए देखा जा रहा है। लोग अपने घरों की खिड़की से मदद के लिए चीख रहे हैं। हालात लगातार बिगड़ते नजर आ रहे हैं। कई लोग अब अपने घरों से निकलकर विरोध प्रदर्शन भी करने लगे हैं। ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहिए TPV News. नमस्कार।